Welcome student. तो आप क्लास ट्वेल्थ में आपका एग्ज़ाम आ भी गया है और आप तैयारी करना चाहते हैं और कर रहे हैं, अपनी मेहनत ज़रूर कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर आज आपके सामने मैं chemistry का विलयन पार्ट का मैं ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन जो कि आपका एमसीक्यू है, आप इसको ज़रूर एक बार तैयार करिए, ऐसे ही पढ़ना है आपको एमसीक्यू, आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। बाकी मैं जो वन शॉट वीडियो में लेकर आ रहा हूँ सभी चैप्टर का, चाहे फिजिक्स हो, chemistry हो या आपका बायोलॉजी हो, सभी का वन शॉट वीडियो लेकर आ रहा हूँ जिसमें हम पूरा टॉपिक कवर करते हैं। जैसा कि मैं इस पिछले वीडियो में मैंने बता, बनाया था फिजिक्स का सॉरी पूरा यहाँ पर वन शॉट वीडियो मैंने यहाँ पर देखिए पूरा मैंने यहाँ पर दिया है, इसको देख सकते हैं। ये मैंने फिजिक्स का पूरा पूरा उसमें समझाया था। तो पूरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन जहाँ से भी आप बनाना चाहें क्वेश्चन को बना सकते हैं। क्वेश्चन किसी भी तरीके से पूछा जाए पर आपका आंसर इसी तरीके से देना है, जैसे यहाँ पर आप देख रहे होंगे। इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा और हमारे चैनल पर इसकी वीडियो भी मिलेगी। बट आज हम यहाँ पर लेकर आए हैं आपके लिए क्लास ट्वेल्व का आपका विलियन पार्ट का ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, जो कि आपको पता है for all board exam tentative questions and जो अभी तक ना पढ़े हों एक बार जरूर पढ़ें, एक बार जरूर देखें। Chemistry objective question Hindi medium PDF download भी, पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। ओके, <coughs> तो चलिए इसके हम आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहला पेज है आपका ये, और इस पर क्वेश्चन हमने तीन क्वेश्चन लिए हैं और इन तीन क्वेश्चन को आप पढ़िए और इसको देखिए, इसमें कुछ न्यूमेरिकल्स भी हो सकते हैं, तो numerical भी आपको हल करना पड़ेगा और तैयार करना पड़ेगा। तो इसी तरीके से यहाँ पर चलना है। यहाँ पर क्वेश्चन का लेवल कुछ इस तरीके से है। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, जो कि शुद्ध जल की मोलरता होती है। जो शुद्ध जल होता है उसकी मोलरता होती है, शुद्ध जल की मोलरता जो होती है कितनी होती है, वो होता है आपका यहाँ पर फाइव मतलब पचपन दशमलव पाँच छः, पचपन दशमलव पाँच छः, ये शुद्ध जल की मोलरता होती है। किसकी होती है? शुद्ध जल की मोलरता होती है। ओके, ये क्वेश्चन आपका इसमें सही होगा। और रही बात इसको, इस पीडीएफ का आंसर आपको एक बार इसको करना है और इसका आंसर जो है हम नीचे आंसर की इसका डाल देंगे, नीचे आंसर की भी मिल जाएगा, अभी आपको हम दिखा देंगे आंसर की कहाँ मिलेगी, पूरा मिल जाएगा। बस आप, आप एक बार इसको हल करिएगा अपने मन से, एक बार पहले यहाँ पर आप पढ़िए, उसके बाद खुद से बनाइएगा। ये देखिए इसमें कितना क्वेश्चन आप सही कर पा रहे हैं। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन हमारा मोललता को व्यक्त किया जा सकता है। जो मोललता होता है उसका मात्रक, मतलब उसको हम लास्ट में उसकी क्या लिखते हैं, मोललता है तो पता है कि मोल से रिलेट रखेगा, मोल से रिलेट रखेगा, तो मोल से रिलेट रखेगा, बट हमें उसको देख, देखना है कि मोल किससे नापा जाएगा, मतलब किससे उसे माप सकते हैं। तो हमें मोलरता में मोल तो मापा जाएगा बट उसको किलोग्राम में मापा जाएगा, मतलब इसमें हमारा सी सही होगा। कौन सा सही होगा इसमें? इसमें हमारा सी सही होगा। ओके, इसमें सी और इसमें ए था आपका। अब इसके बाद आ गया आपका यहाँ पर, इसको थोड़ा सा और हम मोटा कर लें, बस। देखिए एक मोलल जलीय विलयन में विलेय का मोल प्रभाज, एक कितना मोलल है, एक मोलल है, एक मोल है आपका क्या, जलीय विलयन है, और विलेय का मोल प्रभाज निकालना है। मोल प्रभाज पता है कि आपको उसमें जो आपका विलेय और विलायक दोनों को जोड़ करके उसको आपको, मतलब मोल प्रभाज वाला हमें फार्मूला यूज करना है। जब फार्मूला यूज करेंगे तो हमारा इसका आंसर जो आ जाएगा आपका कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका zero point zero one eight, ये हमारा आ जाएगा ए आंसर। देखिए ये numerical है, इसको हल करेंगे थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि भी बहुत सारे numerical मिल लिए आपको। ऐसे ऐसे छोटे छोटे देखिए जो ऑब्जेक्टिव टाइप में numerical पूछे जाते हैं इतने छोटे छोटे पूछे जाएंगे, इसलिए मैंने इसको इसमें लिया है, तो ध्यान दीजिएगा। और पीछे यहाँ पर सभी कब कब आया था ये भी लिखा हुआ है कि ये पीछे साल में कब कब आया हुआ है उस तरीके से। ओके, तो हम चलते हैं आप अगले प्रश्न पर। चार नंबर प्रश्न है आपके सामने। तो चार नंबर प्रश्न में आप देख सकते हैं, पहला है कि प्रथम कोट की अपक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई मात्रक बताना है आपका, किसका, प्रथम कोट की अपक्रिया का जो मात्रक जो इकाई होती है उसका हमें बताना है। तो यहाँ पर है मोल लीटर और यहाँ पर सेकेंड मोल लीटर सेकेंड और मोल, आपको इसमें समझना है कि मोल प्रति लीटर मोल प्रति सेकेंड कैसे क्या है, मतलब मात्रक आपको कंफर्म करना है, पर सबसे पहला काम है आपको। तो इसमें चौथे में आपका क्या सही होगा ये देखना है आपको। तो ये सही होगा आपका सेकंड, यहाँ पर है आपका दूसरा, कौन सा दूसरा, एस माइनस वन, ठीक है। ऐसे तो नहीं होगा कि ऐसे ही हो, ठीक है। यहाँ पर है अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है इसमें कि दो जीरो पॉइंट दो मोल, मतलब यहाँ पर आपका इतना है, कौन सा है, H two S O four है, क्या है इसमें, H two S O four है। तो विलयन की सांद्रता ग्राम प्रति लीटर में बताना है, विलयन की सांद्रता ग्राम प्रति लीटर में बताना है। तो ये आपका ग्राम प्रति लीटर में जब इसको निकालेंगे तो हमारा आ जाएगा one point, sorry, nineteen point six आ जाएगा, इसमें आंसर आपका आ जाएगा, इसमें आपका डी सही होगा। क्या सही होगा, डी सही होगा। अब उसके बाद हमारा यहाँ पर है कि 35 अंश सेल्सियस पर आपका इतना ग्राम सीसी एवं अट्ठानवे परसेंट शुद्धता का आपका H two S O four है, तो घोल की मोलरता होगी, हमें इसमें निकालना है मोलरता। तो मोलरता को जब हम निकालेंगे हमारा इतना ग्राम ये है और H two S O four घुला गया, तो पता है हम इसका मोलरता का अपना फार्मूला सब कुछ यूज करने के बाद हम लगाएंगे तब हमारा जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, हमारा आएगा ए नंबर, क्या आएगा अठारह पॉइंट फोर एम, ये वाला आंसर आ जाएगा ए वाला, कौन सा, ए वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए क्वेश्चन हमने इसमें तीस क्वेश्चन लिए हैं और सारे क्वेश्चन एकदम टेंटेटिव होंगे आपके। यहाँ पर आपके जो है निम्नलिखित में से कौन सा अणुसंख्य गुणधर्म है, अणुसंख्य का गुणधर्म है ये बताना है। तो अणुसंख्य का गुणधर्म कौन सा होगा आपका, परासरण दाब होगा। कौन सा होगा आपका, परासरण दाब होगा। ओके, परासरण दाब होगा। उसके बाद आपका यहाँ पर आठवां क्वेश्चन है कि इतने, ये जो दिया गया है इतने अणु यूरिया, ठीक है, यदि 100 मिली जलीय घोल में, 100 मिली जलीय घोल में उपस्थित है तो विलयन की सांद्रता निकालना है आपका। विलेय और विलायक का हम फार्मूला सारा कुछ यूज करके हमें निकालना है सांद्रता। क्या निकालना है, सांद्रता। तब हमारा क्या निकलेगा, हमारा कितना निकलेगा, ये निकलेगा इतना, कितना निकलेगा zero point zero one M, ये निकलेगा, ठीक है, याद कर लेना, दिमाग से इसको लगाना है। देखिए numerical है, इसको बहुत सारे। अब रही बात इसमें का numerical जो नहीं लगा पता अभी इसमें यहाँ पर बोलेंगे सर यहाँ पर numerical को समझा दीजिए। अब देखिए यहाँ पर समझाएंगे तो टाइम लगेगा, अगर numerical समझना ही चाहते हैं तो मेरे चैनल पर पड़ा हुआ है विलयन का बहुत सारा पार्ट पड़ा हुआ, बहुत सारा पार्ट आप समझ जाएंगे कैसे लगती है सवाल, सभी को लगा लेंगे आप।
फिर यहाँ पर नाइन नंबर, विलयन जिसमें परासरण दाब समान ताप पर समान होता है, समान ता दाब पर क्या होता है, ताप समान ताप पर समान होता है, वो विलयन बताना है। तो इसमें हमारा विलयन कौन सा हो जाएगा, इसमें हमारा डी हो जाएगा, समपरासरी होता है। क्या होता है, समपरासरी। याद रखना ज़्यादा से ज़्यादा विकल्प में आपका यहाँ पर इस पार्ट से समपरासरी के बारे में आएगा, तो इसको आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। यहाँ पर अगला पेज है, अगला प्रश्न दस नंबर प्रश्न है कि विलयन में विलेय की मोललता किस यूनिट में व्यक्त होती है। विलयन की जो मोललता होती है वो किस यूनिट में व्यक्त, अभी आपने मोलरता देखा था, अब यहाँ पर मोललता देखना है किसमें व्यक्त होगी, ये बताना है, ठीक है। तो आपका विलयन की मोललता किसमें व्यक्त होगी बताइए, यहाँ पर मोल प्रति किलोग्राम में ये आपका हो जाएगा विलयन। उसके बाद है निम्न में से किसके जलीय विलयन का क्वथनांक सर्वाधिक होगा, इसमें से कौन सा ऐसा विलयन है जिसका क्वथनांक सबसे ज्यादा होगा, ठीक है, किसका क्वथनांक सबसे ज्यादा होगा, वो होगा आपका सी ए सी एल टू। किसका होगा, C A C L two calcium chloride, ये आपका वन परसेंट कैल्शियम क्लोराइड, ये आपका हो जाएगा सी सही। राउल्ट के नियम के अनुसार वाष्प दाब पर अपेक्षित अवनमन जो होता है वो किसी अवाष्पशील के किसके बराबर होता है, मतलब किसके मान विलायक के मोल प्रभाज के बराबर होता है कि विलेय के मोलों की संख्या के मोल प्रभाज के बराबर होता है, या विलायक के प्रति के प्रतिशत के बराबर होता है, या विलेय के मोल प्रतिशत के बराबर, विलायक के मोल प्रतिशत के बराबर होता है, या इसके विलेय के मोल प्रतिशत के बराबर या मोल प्रभाज। मतलब सीधी बात बोला जाए, राउल्ट ने क्या बोला था कि जो विलेय, दो चीज होते हैं आपको पता है कि एक होता है आपका विलेय और एक होता है आपका विलायक। तो विलेय के मोल प्रभाज पर होता है या उसके मोल प्रतिशत पर होता है उसके। अब यहाँ पर उसके बाद है विलायक के मोल प्रभाज पर होता है कि विलायक प्रतिशत, आप इसी में कन्फर्म कर लीजिए, सीधी बात है। तो आपके राउल्ट नियम को इसे भी समझ लेना है। तो आपका वो जो होगा वो मोल प्रभाज के बराबर होगा, वो भी विलेय के, किसके, विलेय के, मतलब बी नंबर सही है। कौन सा सही है इसमें, बी सही है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन ये है, परासरण दाब की इकाई है, जो हमारा परासरण दाब होता है उसकी इकाई क्या होती है उसके बारे में बताना। तो परासरण दाब की इकाई के होता है आपका एटीएम में, किसमें होता है, एटीएम में, ठीक है। उसके बाद है विलयन में संगठित, विलयन में संगठित होने वाले विलेय के लिए वांट हाफ गुणक, वांट हाफ गुणक जो होता है वो किसके बराबर, मतलब इसमें विकल्प में किसके हिसाब से होता है, वो भी संगठित होने पर विलयन में, तब हमें बताना है कि इसमें कौन सा होगा, एक से कम होगा हमेशा, क्या होगा, एक से कम होता है। अब हमारा पंद्रह नंबर है, जलीय विलयन में ताप में वृद्धि करने पर उसमें कमी आती है। जलीय विलयन में जब हम उसमें जो ताप की वृद्धि करेंगे तो उसमें क्या कमी होगी, मतलब क्या चीज़ कम होगा, अगर ताप में उसमें बढ़ाएंगे तो उसमें हमारा क्या कम होगा, इसके बारे में बताना है, ठीक है। तो हमारा कम क्या होगा, उसमें मोलरता बढ़ने लगेगी, मोलरता बढ़ने में कमी आ जाएगी। चलिए अब हम चलते हैं अगला क्वेश्चन जो कि आपका सोलह नंबर क्वेश्चन है। सोलह आपका है कि निम्न में इतना एम जलीय मोलल विलयन में न्यूनतम हिमांक बताना है, न्यूनतम हिमांक बताना। तो न्यूनतम हिमांक कितना होगा आपका? पोटेशियम सल्फेट का होगा। सबसे कम हिमांक जो होगा वो आपका पोटेशियम सल्फेट का होगा। फिर एक निम्नलिखित में से किसका परासरण दाब सबसे कम होगा? अब इसमें पूछा जा रहा है कि किसका परासरण दाब सबसे कम होगा, तो वो स्वर्ण विलयन का होगा। किसका होगा? स्वर्ण विलयन होगा। अगले ओ, आपका यहाँ पर है विद्युत अपघट का उदाहरण। अगला जो क्वेश्चन है अठारह नंबर, विलयन में आपका विद्युत अपघट का उदाहरण, मतलब विद्युत अपघट जो होता है उसमें हमारा कौन सा उदाहरण इसमें है? तो खुद समझ सकते हैं बेंजीन से क्या मतलब है, ठीक है, इसमें आपका बेंजीन से क्या मतलब, खुद समझ सकते हैं। चीनी से क्या मतलब है विद्युत अपघट से? क्या चीनी में बिजली वाला काम हो रहा है, विद्युत वाला काम हो रहा है, यूरिया में विद्युत वाला काम हो रहा है, बेंजीन में विद्युत वाला काम नहीं होना, सोडियम एसीटेट में काम होगा, ये कहो कि हाँ सोडियम एसीटेट, तो विद्युत अपघट वाला काम इसमें होने वाला है। ये हो गया। उसके बाद हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, जो कि आपका उन्नीस नंबर क्वेश्चन है। उन्नीस है आपका कि जल के छत्तीस ग्राम और ग्लिसरीन के चालीस ग्राम रखने वाले विलयन में ग्लिसरीन मोल अंश होगी। ग्लिसरीन का जो मोल अंश होगा वो कितना, तो मोल अंश वाला आपका फार्मूला लगाना है, सीधी सीधी बात है। चालीस ग्राम रखने के लिए आपका बताना है। तो देखिए इसमें क्या है कि आपको लगाना पड़ेगा। ये numerical है, छोटा सा है, बहुत भारी नहीं है, छोटा सा ही लगाएंगे तो लगा लेंगे, नहीं तो हम क्वेश्चन लेकर आएंगे, जब हम वो वन साइड वीडियो लेकर आएंगे उसमें हम पूरा का पूरा क्वेश्चन हम लगाएंगे, बताएंगे, ठीक है। उन्नीस नंबर आपका है, तो इसमें आपका कौन सा हो जाएगा, बीस हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, बीस, इसमें जीरो पॉइंट टू जीरो हो जाएगा। कौन सा ताप द्वारा प्रभावित नहीं होता है? इसमें बोला जाएगा कि ताप द्वारा कौन सा प्रभावित नहीं होता है, तो ताप द्वारा जो प्रभावित नहीं होता है होता है मोललता। क्या? मोललता। तो मोललता इसमें बी सही हो जाएगा, इसमें बी सही हो जाएगा। उसके बाद है इनमें से कौन सा राउल्ट के नियम के धनात्मक विचलन प्रदर्शित नहीं करता? जो धनात्मक विचलन होता है उसमें वो प्रदर्शित नहीं करेगा, ये बताना है, ठीक है। तो इसमें आपका देखिए बेंजीन क्लोरोफार्म जो होता है ये आपका धनात्मक नहीं करता है। ये हो गया। अगला क्वेश्चन पर चलते हैं, वीडियो बड़ा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने तेईस बाईस नंबर है आपका। तो बाईस में आपका अवाष्पशील विलेय रखने वाले विलयन के वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन विलेय के मोल अंश के समानुपाती होता है, ठीक है। तो उपयुक्त तथ्य के अनुसार बताइए, ये किसका नियम है, किसका रूल है, ये बताना है कि ये जो परिभाषा पूरी पूरी बोली गई, सिद्धांत जो बोला गया है वो किसके हिसाब से है, हेनरी पर है, डेवलॉन्ग पर है, या पेटिट के नियम पर है, या राउल्ट पर है, या आपका ला सतीलीय नियम पर है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा है। तो सीधा सीधा ये सी होगा, यानी राउल्ट का नियम है ये। राउल्ट ने कहा था कि वाष्प विलेय रखने वाले विलयन में जो वाष्पदाब आपेक्षिक अवनमन होता है उसमें क्या होता है कि उसमें मोल अंश के समानुपाती होता है।
अगला एक नियम और है, एक नियम है जो बताता है कि किसी ताप पर विलायक के द्रव्यमान में घोली गई गैस की मात्रा और उस विलयन पर गैस के दाब के अनुक्रमानुपाती होता है। तो बताइए ये किसका नियम है, कैसा नियम है, इसके बारे में बताना है। तो आपको बताना ये हेनरी का नियम है। किसका नियम है? हेनरी ने ऐसा बोला था, ठीक है। तो इन दोनों रूल को जरूर याद करिए, विकल्प बहुत अच्छे से। चौबीस नंबर जो है, विलयन में अणुसंख्य गुणधर्म वो होते हैं, मतलब अणुसंख्य जो बताता है वो क्या चीज होते हैं, इसके बारे में चर्चा की गई है। तो बताना है आपको इसमें कौन सा सही होगा। इसमें केवल कणों की संख्या पर, किसके कणों पर संख्या पर, कणों की संख्या पर ही निर्भर करता है। चलिए अगला पॉइंट पर चलते हैं। यहाँ पर पच्चीस, पच्चीस नंबर, तो पच्चीस में आपका है कि बेंजीन विलायक में किसी विलेय का मोल अंश इतना है, मोल अंश आपका दिया गया है तो मोललता निकालना है। तो तो ये तो आपको numerical है, इसको आप लगाएंगे तो आपका आंसर खुद आ जाएगा, आपका थ्री पॉइंट टू आ जाएगा। कितना आ जाएगा? थ्री पॉइंट टू आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद है छब्बीस, छब्बीस है आपका मोल अवनमन स्थिरांक पर निर्भर करता है। तो मोल अवनमन स्थिरांक पर क्या निर्भर करता है आपका? बी है आपका विलायक की प्रकृति निर्भर करती है। किसकी? विलायक की प्रकृति निर्भर करती है। सत्ताईस नंबर आपका है क्वेश्चन कि क्वथनांक पर एक द्रव अपने वाष्प से साम्यावस्था में दोनों प्रवस्थाओं में स्थित अणुओं के बराबर होता है। ये तो ये कौन, मतलब इसका परिभाषा या इसका किसका अर्थ रख रहा है ये क्वथनांक पर कि आपका एक द्रव अपने वाष्प से जो साम्यावस्था में है तो वो दोनों प्रवस्थाओं में स्थित अणुओं के बराबर होता है। तो कब, कैसे, किसके हिसाब से बराबर होता है, तो उसके बारे में बताया गया। तो ये होता है आपका कुल ऊर्जा के बराबर, कुल ऊर्जा के बराबर, जितनी ऊर्जा रहेगी उसी के हिसाब से अणु में बराबर होगा। अगला क्वेश्चन है, लास्ट पेज है आपका अट्ठाईस क्वेश्चन है, ग्राम पाँच ग्राम एन ए ओ एच है और ढाई सौ एम मिली विलयन में मोलरता निकालना है। क्या निकालना है? मोलरता। तो जब मोलरता निकाल लेंगे तो आपका कोई दिक्कत नहीं है, इसमें आराम से आपका आ जाएगा B question zero point five M, zero point five. अगला है उनतीस नंबर, कौन सी धातु को नाइट्रिक उसमें विघटन होने पर रंगहीन युक्त होता करता है? कैसा करता है? रंगहीन मतलब गैस निकाल युक्त करता है, ठीक है। तो आपका ये इसका आंसर हो जाएगा N A N O three, N A O three. उसके बाद गन्ने की शक्कर अणुभार इतना है, गन्ने का अणुभार इतना है और पाँच परसेंट उसका विलयन और पदार्थ का एक्स पर एक प्रतिशत विलयन समपरासरी है, तो एक्स का अणुभार बताना है। तो इसके हिसाब से हमारा तीसवा नंबर में हो जाएगा अड़सठ पॉइंट चार, जो कि ए विकल्प सही है। कौन सा? ए विकल्प। इस तरीके से मैंने तीस क्वेश्चन लिए थे और तीसों क्वेश्चन को आपको लगाना है, समझना है और जिसको दिक्कत हो कमेंट करना है। और रही बात इसको, जो इसको प्रैक्टिस करना हो ना, तो वो प्रैक्टिस भी कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर हम देखिए पूरा का पूरा इसका आंसर की दिए हैं। पहले आप लगाइएगा टिक, उसके बाद आके अपने आंसर की को मैच करवाइएगा। अगर आप अपने आंसर की को मैच करवा लेते हैं तो आपको एक आपका आइडिया लग जाएगा कि हम इनमें से कुछ जानकारी हासिल किए हैं, पढ़े हैं, तो सारी चीज़ें। Thanks for watching my videos and PDF. Please subscribe and share Techno plus H D channel, जरूर अपने दोस्तों में शेयर करिए। और हम वन साइड वीडियो लेकर आएंगे जिसमें डिटेल बड़े बड़े क्वेश्चन लेकर आएंगे। आपको पता है, मैंने दिखाया कि जैसे physics को यहाँ पर आप देख रहे हैं, मैंने बड़े बड़े क्वेश्चन को यहाँ पर लिया, स्थिर वैद्युत गौस का नियम, तो यहाँ पर पूरा गौस का नियम समझाया गया है। गौस के नियम को जो भी क्वेश्चन है यहाँ पर दो तीन टाइप के जो क्वेश्चन पूछे उसको बताया गया साथ में मिला करके, और एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी यहाँ पर मैंने चार क्वेश्चन लिया है जो आपकी परीक्षा में आता है, तो इसको भी मैंने अलग लिया है, बता दिया है कि इसको भी आप तैयार कर लीजिएगा, मैंने यहाँ पर नहीं दे पाया तो आप तैयार करना है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर आपको जो भी आपके संभावित क्वेश्चन होते हैं उनको मैं यहाँ पर देने की पूरी कोशिश करता हूँ। मेरे सेकंड चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर सकते हैं, मास्टर जी मोबाइल टेक चैनल नाम है, और यहाँ से आप टेलीग्राम चैनल नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा और मेरे फेसबुक पेज का भी लिंक मिल जाएगा। प्लीज़ फेसबुक पेज को जरूर फॉलो करिए। सभी बच्चे जो भी यहाँ पर सब्सक्राइब किए हैं वो जाके हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करो, क्योंकि अगर यहाँ पर आप वीडियो नहीं पाएंगे भूल बस तो आप वहाँ पा जाएंगे। दोनों जगह आप अगर रहेंगे तो जरूर पाएंगे। ओके, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप बने रहिए। और।